सब्सक्राइब करें The Speed Study चैनल को और घंटी वाले बेल आइकन को जरूर दबाएं हैलो दोस्तों नमस्कार आपका अपने परिवार The Speed Study पर एक बार फिर से स्वागा थे दोस्तों हम लोग जो है दोस्तों इस क्लास में सीखते हैं कि जो प्रैक्टिस सेट है अर्था जो पेपर में पूछे जाते हैं वही हम लोग सीखते हैं दोस्तों और उसी क्रम में हम लोग आगे आज का जो हमारा सेट है दोस्तों आज हम लोग पहुचे हैं आज हम लोग पहुचे हैं दोस्तों प्रैक्टिस सेट नमबर 4 पे जी हां दोस्तों उसके पहले मैं आपको आज एक सूचना दे दूँ आज साम को 4 बजे दोस्तों आज साम को 4 बजे दोस्तों लाई बाना न भूलिएगा आज साम को 4 बजे लाई बाना मत भूलिएगा हम लोग आज एक अभियान चलाएंगी दोस्तों हम लोग आज एक अभियान चलाएंगी ज exam हो नहीं रहा है दोस्तों और जब exam हो गड़ी नहीं दोस्तों तो नहीए vacancy आएगी नहीं और नहीड आएगी दोस्तों तो बहुत सारे बच्चे ऐसे होंगे कि जो over age हो जाएंगे तो इसलिए दोस्तों हम लोग एक हला बोल problem करेंगे दोस्तों साम को चार बजे जिसमें हम सरकार को ये बताएंगे कि सरकार हमारा एक्जाम करवाए और हम लोगों की नई वैकेंसी आए जिससे जो बच्चे हमारे जो इस्टूडेंट होंगे जो ओबर एज होने वाले होंगे दोस्तों उनके लिए ये हला बोल कारिकरम बहुत ही महत्वपूर रहेगा तो आप लोग ज्यादा से ज्यादा संख्या में जुड़ने का प्रयास करिएगा दोस्तों ज्यादा से ज्यादा संख्या में आईएगा ताकि जो है सरकार तक हमारी आवाज पहुच सके दोस्तों आई एफ तक हमारी आवाज पहुच सके कि test exam करवार देना चाहीं दोस्तों तो इसलिए हम लोग अपनी पढ़ाई तो कर Relativo सात थोड़ासा सरकार के कान में अपनी आवाज पहुझा दे दोस्तों ताकि जो हम लोग हैं इस परिश्रम को कर रहे हैं इसका कुछ फल मिले हमको तो चलिए दोस्तों सुरू करते हैं आज का चार देखेंगे दोस्तों की सेट नंबर चार आखिर है क्या तो चलिए हम चर्चा करते हैं मैंने कहा भी था दोस्तों कुछ बच्चे नए जुड़े होंगे वो जान जाएं कि हम लोग जो सेट हमारा चलता है उसमें हम लोग question number 5 से discuss करते हैं दोस्तों क्योंकि जो आपका पहला question है दोस्तों पहला question आपका पैसेज रहता है और पैसेज में दोस्तों एक से लेकर के 4 question अर्था 4 question आपके पैसेज के आते हैं और पैसेज की हम एक special class लेकर आते हैं इसमें हम question number 5 से देखते हैं. तो चलिए हम लोग start करते हैं. अब question number 5. Question number 5 start करते हैं दोस्तों और आपकी screen पर लगा होगा. Question number 5 आपकी screen पर लगा है. क्या कह रहा है देखिए. कह रहा है spot the miss spelled word. Spot the miss spelled word. मतलब दोस्तों आपको 4 word दिख रहा है. इसमें से एक word दोस्तों गलत लिखा हुआ है. एक word की spelling गलत लिखी हुई है. और हमको वही correct करना है दोस्तों. मैंने कहा आज तक जो बच्चे starting से जुड़े होंगे. वो जानते होंगे दोस्तों कि हमने आज 4th set हल करना सुरू किया है. और 3 set तक हम हल कर चुके हैं. अर्थाद paper का pattern आपको पता चल जाता है. और जहां आप 20, 25, 30 set solve कर लिए दोस्तों. उसके बाद तो Air Force निकलना पक्का है. कि आप qualify कर लेंगे दोस्तों. तो एक बार जल्दी से दोस्तों share करिए. एक बार जल्दी से share करिए दोस्तों. उसके बाद हम सुरू करते हैं. जो question लगा है आपके screen पर question number 5. एक बार share करिए दोस्तों. तब तक हम इसकी word लिखते हैं दोस्तों. एक बार share करिए दोस्तों. अभी तक आप लोग share नहीं किये दोस्तों. अभी तक आप लोग share नहीं करें. एक बार share करिए दोस्तों. एक बार share करिए दोस्तों. तो चलिए हम देखते हैं. पहला word देख रहे हुँगे दोस्तों. एनिहिलेट लिखा है और एनिहिलेट कामत्लब होता है दोस्तों. दोस्तों मिटा देना या सर्वनास कर देना जी हां दोस्तों एनी हिलेट का मतलब होता है दोस्तों मिटा देना या फिर सर्वनास कर देना वहीं दोस्तों मोनस्ट्रस का मतलब होता है भयानक या फिर दोस्तों डरावना वहीं तीसरा दिख रहा होगा दोस्तों आपका तीसरा लिखा है इमिचे और जी हां दोस्तों अखी मेंचे और आप लोग समझ रहा हुंगे इसका का अर्थ दोस्तों कमेंट करकेए कि मीच्चों का मतलब क्या होता है दोस्तों मेच्चों, मिच्चेों का नहीं उन्हों घ्च्चों का अब जब कानी वाली महा महारतन क्लास में आपको बताया था दोस्तों आज, तो जो बच्चे नए जुड़े होंगे अब जब वीडियो मिलते हैं इसी स्क्रीन पर प्लेडिस्ट रहती है और एक उसी के ऊपर दोस्तों आपका मायराथन क्लास की लगी है तो आप वो महराथन क्लास जरूर देख लिजेगा, उसमें हम लोग सीखे हैं दोस्तों कैसे पहचानेंगे adjective है, कैसे पहचानेंगे noun है, prefix क्या है, suffix क्या है, sequence, sentence क्या है, question, tag क्या है, ये सारी चीजे दोसमें सीखे हैं तो वो संडे वाली महराथन क्लास आप सब जरूर देख लिजेगा, जो बच्चे नए जुड़े हैं वो भी, और जो पुराने हैं वो एक बार और देख लेगे दोस्तों, तो आखिर यहाँ पर देख रहे हैं दोस्तों, क्या जुड़ा हुआ है, यहाँ पर दोस्तों, इम ज लग जाता है, वो जो है 90 से 95 परसेंट दोस्तों एंटोनिम बनाता है, अर्थात मिच्योर का मतलब बिक सीट, तो इम मिच्योर का मतलब होता है दोस्तों, अभिक सीट या आपरिपक्व, तो दोस्तों इसका हो जाएगा अभिक सीट, इम मिच्योर का मतलब होगा दोस्तों, जो अब इकसित वहीं अगर अगला चौते वर्ड पर चले दोस्तो तो लिखा है अन एवाइलिंग और अगला चौता वर्ड और आप देख रहे होंगे दोस्तो अन एवाइलिंग का मतलब होता है दोस्तों आसफल जी है दोस्तों अने वाइलिंग का मतलब होता है दोस्तों आसफल या बेर्थ तो हमने दोस्तों चार वर्ड आपकी स्क्रीन पर लिखा है और मैंने चारों वर्ड के मीनिंग बता दिये दोस्तों अर्थ बता दिये ऐसा ऐसा प्रेक्टिस सेट पूरे यू उसके बाद बताता हूं इसमें एरर क्या है उसके बाद पूरा समझाता हूं दोस्तों अगर इस तरह कोई समझा दे दोस्तों बताइएगा उसके बाद भी देख रहा हूं दोस्तों आप लोग लाइक नहीं कर रहे हैं ऐसे ही करेंगे आप लोग आप लोगों का करता भी होना चाहिए दोस्तों कि अपने गुरू के प्रतिवफादार रहें, लाइक करें, कमेंट करें, सेयर करें दोस्तों, तो चलिए देखते हैं, देख रहे हैं दोस्तों, एनिहिलेट, मोनेश्टरस, इमिच्योर, और अनेवाइलिंग, तो दोस्तों इसमें कह रहा था, अर्थात कौन सा वर्ड है, जिसकी स्पेलिंग गलत लिखे हुए है, तो दोस्तों, आप देख रहे होंगे पहला वर्ड, पहले वर्ड में जो मीनिंग लिखी हुई है, वहाँ पर दोस्तों, लिखी है, ए, यन, आई, यच, आई, यन, ए, टी, अर्थात ये दूसरा वाला य आगे चलते हैं दोस्तों, छठा कुश्चिन क्या है देखते हैं, छठा कुश्चिन क्या है देखते हैं दोस्तों, कह रहा है छठे कुश्चिन में, सेनोनिम आफ और अर्डैसियस, जी हां दोस्तों, और डैसियस लिखा है, ए, यू, डी, ए, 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 यू, डी, ए, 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 वो यू यस जी वह दो स्तों efось दोस्तों मैंने कहा था दोस्तों प्रिफिक्स में ही मैंने बता Between आइडियो लिए डेह दोस्तो उस का मतलब होता है सुनना तो ओडेस यस का मतलब दोस्तों होता है निर्भी या दोस्तों निर्लज और दोस्तों जो बच्चे पुराने हैं वो हमें एक चीज बताएं दोस्तों वो हमें एक चीज बताएं कि अगर किसी वर्ड के अंत में ओ यू यस लिखा हुआ है अगर किसी वर्ड के अंत में ओ यू यस लिखा हुआ है तो वो क्या होता है नाउन होता है एड्यक्टिव होत होता है क्या होता है दोस्तों बताइए जो बच्चे संडे वाली महामायरातन क्लास देखें होंगे दोस्तों उनको पता होगा कि अगर किसी वर्ड के अंत में ओ यू यस लग जाए आई यस यच लग जाए ए बी यल ई लग जाए तो वो हमारा एड़ेक्टिव सफिक्स होता ह है दोस्तों वो हमारा एड़ेक्टिव होता है तो देख रहें दोस्तों और डैसियस और डैसियस का मतलब होता है दोस्तों निर्वीग या निरलज और सेनोनेम बताना है सेनोनेम का मतलब होता है दोस्तों समानार्थी सब्द सेनोनेम का मतलब होता है दोस्तों समानार्थी स अगला वर्ड लिखा है दोस्तों डिस डेन फुल और डिस डेन फुल का मतलब होता है दोस्तों आवहेल ना करना आवहेल ना करना या आवग्या करना अर्थात ना मानना तो यहां पर भी दोस्तों मैंने बताया था कि यहां पर भी देखिए डी आई यस लग गया दोस्तों ड है आगे चलते हैं दोस्तों अर्था डिस्देन फुल का मतलब होता है दोस्तों अवहेलना करना या फिर अवग्या करना आगे देखते हैं जो तीसरा वर्ड आपका लिखा हुआ है प्राउड प्राउड का मतलब घमंडी होता है दोस्तों दूसरा वर्ड लिखा है हाटी हाट और करेजियस का मतलब भी होता है दोस्तों निर्भीग या निरलज करेजियस और करेजियस का मतलब भी दोस्तों होता है निर्भीग या निरलज तो हमको बताना था दोस्तों कह रहा था कि सेनोनीम बताईए तो सेनोनीम क्या हो जाएगा बताईए और डैसियस का मतलब तो बताईए दोस्तों समझ में आ रहा एक नहीं दोस्तों अगर समझ में आ रहा हो तो लाइक करिए और जय हिंद लिखे दोस्तों समझ में आ रहा हो दोस्तों तो जय हिंद लिखे दोस्तों मोहीत आसीज दीपक नितिन रौनक तुलसी कपिल नवीन अब सेक आजय किसन निते भिणिस विशाल नीरस आयूस एक बार जय हिंद दोस्तों सब लोग एक बार जय हिंद लिखिए और आगे चलते हैं मुश्यन नंबर साथ पर दोस्तों कुश्यन नंबर साथ पर चलते हैं क्या कहि centralized सुनिएगा कह रहा है एंट्टोनी माफ ग्लेह मर दिया अथustर चील यमो यू आर इंद्प इधान, जो आए transit लोड़ से होंगे लिखा हो वह दो हमेशनल अब आप सोच रहे होंगे कि unacceptable होता क्या है दोखो तो धुक्रमर को अब होता है दूस्तो हो सोर हुआ कोलाहल हुआ ठीक? क्या चीज दुक्लेबर दोस्तो तो सोर या फिर कोला हल तो दोस्तों अगर हम चले इसके विकल्क पर तो पहला लिखा है क्राई क्राई मतलब रोना दूसरा लिखा है साउट साल्ट मतलब चिलाना तीसरा लिखा है काम काम मतलब सांत और अगला लिखा है अप्रोर यूपी आरो एर और अप्रोर का मतलब भी होता है दोस्तों हला करना अप्लोर का मतलब अप्रोर का मतलब होता है दोस्तों हला करना और कल के सेट में दोस्तों अर्थाद प्रेक्टिस सेट नंबर तीन में हम लोगोंने एक word देखा था और वो वर्ण था दोस्तों आप लोग बताईए इसका अर्थ जो लोग प्रैक्टिस सेट नमबर तीन देखे होंगे दोस्तों जो लोग प्रैक्टिस सेट नमबर तीन देखे होंगे मैं आपके कमेंट का इंतजार कर रहा हूँ दोस्तों तो इसमें हमको बिलोन सब्द पूछ रहा था अर्थात क्लैमर का मतलब होता है सोर या कोला हल और काम का मतलब होता है सांत तो जो आपसल नमबर तीन है वो आपका सही हो जाएगा आप लोग बताईए दोस्तों बॉयस्ट्रस का मतलब क्या होता है चलिए मैं यह आपको होमवर्क देता हूँ दोस्तों आपको होमवर्क देता हूँ आफ लाइन कमेंट करके बताईएगा कि बॉयस्ट्रस का मतलब क्या होता है कि बॉयस्ट्रस का मतलब क्या होता है कल हमने इसको बताया था इसलिए इसक नम्बर आठ चेंज दा वाइस आफ दा फालूइंग चेंज दा वाइस वाइस चेंज करना है दोस्तों सरकुमस्टांसेज बिल ओवलाइजड मी टूगो ये कल वाला वर्ड है दोस्तों कल भी यही वाइस पूछा गया था प्रेक्टिसिक नमबर तीन में दोस्तों और थात म और अगर आप अंग्रेजी में 20 में 20 दिये दोस्तों तो केवल आपको केवल आपको 15 anarch Sir 17 नबर और लाना रहे बॉस्तों और 15श insert一下 नमबर तो आप ही जायेंगे चाहिफ यह भूआ ही ग्रूप से पाझेंगजा चाहिए आप यह बूप से पाझेंगे वहीं अगर आप यक्स गुरुप से हैं दोस्तों तो मैथ और साइन्स अर्थाथ 50 कुश्चन है आपके पास और 50 कुश्चन में 15 कुश्चन तो बड़े आराम से आजाएगा अर्थाथ दोस्तों आप अपनी अंग्रेजी एकदम मजबूत कर लीजे इंग्लिस ऐसा कर लीजे दोस्तों कि कोई भी प्रस्ण आए आपसे छूटने न पाए तो चलिए दोस्तों चलते हैं कुश्चन नमबर आठ की तरफ क्या लिखा है देखिएगा सरकुमस्टांसेज सरकुमस्टांसेज बिल उबलाइज मी सरकुमस्टांसेज बिल उबलाइज मी तू गो देखिए दोस्तों सरकुमस्टांसेज का मतलब क्या होता है सरकुमस्टांसेज का मतलब होता है परिस्थिती सरकुमस्टांसेज का मतलब होता है परिस्थिती आप लोग इसको लिख लीजेगा जो कॉपी लेकर बैठे हैं दोस्तों उसमें आप इसको नोट करते चलिए सरकुमस्टांसेज का मतलब होता है दोस्तों परिस्थिती और ओविलाइज का मतलब होता है दोस्तों मजबूर करना जिहां दोस्तों honest circumstances में turn six recording world acordo मतलब मੁझ़ самой मानने मुझे टो मतलब चाने के परिस्थिति में मुझे जाने के लिए मजबूर कर दिया सर में सरकुमेस्टांस्पे GMA felt in me to go परिस्थिति ने मुझे जाने के लिए मजबूर कर दिया दोस्तों तो इसका मंको पाइशिप बनाना है और मैं कहा दोस्तों कि आपके महीराथन में 25 और ऐक्टिव आइस कराया जाएगा दोस्तों अग्टिब इस वाइस और डारेक्ट इंडारेक्ट आपका एकडम क्लियर हो जाएगा प्रैक्टिस सेट में आप इस कोउस हल करते रहे और ट्रिक मैंने बताय तोस्तों कल भी ही कुस्ष्यन था उसमें भी मैंनेत ट्रिक बताया था दोस्तों अगर आपको अगर आपको बिल सेन में माय मिट है और प्रूड सूड El कएं तो कुड अगर दोस्तों यह सब मिल जाते हैं आगर आपको यह सब मिल जाते हैं दोस्तों तो इसके बाद इसके बाद प्लस भी लगा देते हैं अर्थात अगर बिल मिल जाएगा दोस्तों तो बिल भी जिसमें रहेगा वो सही हो जाएगा सायल मिल जाएगा दोस्तों तो सायल भी जिसमें रहेगा वो सही हो जाएगा कैन रहें दोस्तो हम देख रहें आपशन चार आपSON दिया गया है पहला अप cham afterwards लिए यह तो दोस्तो डूसरा कर दिये पहला लिखा लिखत गो तो जो आपका subject रहेगा वो आपका object बन जाता है जो आपका object रहेगा दोस्तों यह आपका subject बन जाता है अर्थात मी का जो subject होगा दोस्तों I हो जाएगा और I के साथ चुकि यहाँ पर बील है दोस्तों होगा क्योंकि 3 में पूरा नहीं लिखा है 3 में आपका सरकुमर्स टांस नहीं लिखा है तो इसलिए स्लिए नहीं होगा शाख है और अपसे नंबर 4 आपका स रहाएब दोस्तो मैं ने प्रीदर बताई दोस्तों कि आपको कुछ नहीं करना जो आपका औद यापकाebट है स्टार से बताएंगे चलिए आगे चलते हैं दोस्तों कुशेन को जो नोगनो पर चलते हैं दोस्तों मज़ा आ रहरे हैं दोस्तों किंसी का कमें नहीं आया कमेंट करके बताइए दोस्तों कि मजा आ रही एक नहीं आ रहे समझ में आ रहा है बताइए दोस्तों अभी तक किसी का कमेंट नहीं आया हाँ आने लगा ठीक है बहुत सारे बच्चे कह रहे हैं दोस्तों कि समझ में आ गया तो ठीक है आप लोग कमेंट करते रहा क डारेट का लिखा है दोस्तों चेंज ना नारेशन आफ़ दा फालोईंग रिखेट कम रोड़ वेट रिखेट कम रोड़ वार्ड लिखा है दोस्तों रिखेट फार्द रीवाड आओ एवाड के लिए वेट करें जी हाद दो आओ एवाट के लिए वेट करें तो मैंने कहा दोस्तों एक बार फिर समय बता दे रहा हूं कि अगर आपको डारेक इंडारेक्ट में लिट असमिल जाए तो लेट असमिल जाए तो लेट आसकी जहां पर दोस्तों दे सुड़् या दोस्तों वीजो दोचीज लिखा जाता है दोस्तों अगर आपको डारेक्ट इंडारेक्ट में दोस्तों लेटे अस्मिल जाए तो आप भीकल्प में केवल धूढ़े दे सूद्य या तो चलते हैं हम पहला लिखा है he said diet let them गलत हो गया नहीं होगा पहला दूसरे चलते हैं तीसरे चलते हैं दोस्तों ही एस पाइल्ड टू वेट फारदा एवार्ड यहां पर भी आपको दे सुड नहीं मिला दोस्तों चौत्रे पर चलते हैं दोस्तों ही प्रपोज्ड दायेट ही सुड अर्थात यहां पर भी नहीं मिला दोस्तों तो हम देख रहे हैं जो आपसन नमबर दो है हमारा ही प्रपोज्ड दायेट दे सुड वेट फारदा एवार्ड तो हमने कहा दोस्तों कि दे सुड ढूड़िये अगर आपको लेट अस मिल जाएगा सेंटेंस में तो आप क्या ढूड़ेंगे विकल में दोस्तों दे सुड ढूड़ेंगे मैंने कहा दोस्तों कि आपको ऐसी ट्रिक बता दूगा आपको ऐसी ट्रिक बता दूगा कि कभी भूले गा नहीं बस इंतजार करिए दोस्तों इंतजार करिए हम लोग हम लोग आज सेंटेंस खतम की दोस्तों और कल और परसों दो दिन में आपका टेंस खतम हो जाएगा दो दोस्तों आप हमारे साथ बने रहें और जादा से जादा लोगों को सेर करते रहें ताकि देखें दोस्तों अगर जादा से जादा बच्चे जुड़े रहेंगे देखेंगे दोस्तों तो लगातार आपको वीडियो मिलती रहेगी और पढ़ाने में दोस्तों कहीं कोई कमी न पैर झाल रेखेगा दोस्तों तो याद रखेगा दे शुढ हम ढूट ए यह वीosed रही तो प्लॉर्टि ही सव्य शैन नंबर 10 एंअ कुश्चन नमबर दस लिखा है फेन आइन आफ बुलक जी हम दोस्तों फेने आइन आइन आफ बुलक और दोस्त्तों मैंने कहा कि आपके एयर फोर्स के एकजाम में एक कुश्चन मिस्स पेल्ट का एक कुष्चन आपका फेमिनाइन बनाने का मतलब इस्त्रीलिंग बनाने का एक कुष्चन आपका एंटोनिम का एक कुष्चन आपका सैनोनिम का एक कुष्चन आपका वन वर्ड सब्टिट्यूशन एक कुष्चन आपका आइडम्स फ्रेज एक कुष्चन आपका पैसी वाइ कह रहा है कि फेमिनाइन आफ बुलक B-U-W-L-O-C-K B-U-W-L-O-C-K जी हां दोस्तों दसवा और ग्यारवा कुश्यन आपकी स्क्रीन पर लगा है दोस्तों तो बुलक का मतलब पूछ रहा है और बुलक का मतलब बुलक का इसरी लिंग पूछ रहा है दोस्तों और बुलक का मतलब होता है दोस्तों आप जानते होंगे बैल बुलक का मतलब दोस्तों आप जानते होंगे बैल होता है और चार आपसन दिया गया है पहला बुल दिया गया है बुल का मतलब भी होता है दोस्तों बैल ही बुल दिया गया है उसका मतलब भी दूस्तों बैल वहीं दोस्तों ही फर लिखा हुआ देखिए यच ई-i-f-e-r ही फर का मतलब होता है दोस्तों बचिया ठीक ही फर का मतलब होता है दोस्तों बचिया या गाय जिसको बोलते हैं आप और वहीं अगला एक वर्ड लिखा है दोस्तों EWE EWE और EW का मतलब होता है दोस्तों भेड तो आप लोग बताएं दोस्तों आप लोग बताएं कि बैल का बैल का फेमिनाइन क्या हो जाएगा दोस्तों तो बैल का फेमिनाइन जो हो जाएगा दोस्तों बैल का फेमिनाइन जो हो जाएगा दोस्तों वह आपका हो एगा हैफर हाइफर का मतलब होता है बच्छिया तो यह लिख लीजे दोस्तों मैंने कहा दोस्तों आप हमारे साथ नोट्स बनाते चलिए जब आप तस दिन बीटेगा दोस्तों जो बच्चे पढ़ रहे होंगे आज हम लोगों का आठवा दिन है आज हम लोगों का चौथा से थे दोस्तों बारवा दिन है और बारवा दिन है आपको मजा आ रही होगी दोस्तों आगर आप लगातार पढ़ रहे होंगे तो आपको मजा आ रह लिखा हुआ है कह रहा है प्लियूरल आप कार्फ 11 कुश्चन में दोस्तों लिखा है सी ए या लिफ कार्फ का आपको बहुचन बताना है प्लियूरल बताना है और मैंने कहा दोस्तों कि एयर फोर्स में एक कुश्चन प्लियूरल के लिए आता है तो दोस्तों आप पहले आप काल्फ का मतलब होता क्या है दोस्तों तो काल्फ का मतलब भी दोस्तों यही हाइफर जो है यही काल्फ का मतलब भी होता है दोस्तों बच्छिया काल्फ का मतलब भी दोस्तों बच्छिया होता है और चार आपसन लिखा है दोस्तों पहला काल्फ ही लिखा है कोई मतलब नहीं अगला काल्स लिखा है इसका भी कोई मतलब नहीं चौथा देखिए देश्टों काल्स लिखा है C-A-L-V-E-S और इसका मतलब होता है दोस्तों बच्चियां जी हां दोस्तों काल्स का मतलब होता है दोस्तों बच्चियां अर्थात कई बच्चियां तो आप सोच रहे होंगे दोस्तों कि सर जी कैसे जानेगे कि यह लगेगा दोस्तों कैसे जानेगे कि यह लगेगा याद रखेगा दोस्तों अगर आपको अंत में यफ मिल जाए और उसका अगर बनाना हो दोस्तों उसका अगर बनाना हो दोस्तों या फिर उसका प्लियूरल बताना हो दोस्तों तो हम करेंगे क्या दोस्तों करेंगे क्या V.E.S. जोड़ देते हैं चहाँ पर Y.F. रहता है दोस्तों वहीं पर V.E.S. जोड़ देते हैं नाइफ मतलब चाकू और अगर चाकू एं अर्थात एक से अधिक चाकू तो के याण आई वी इएस नाइफ out ' एख से अधिक चाकू टो देख रहे हैं दोस्तों अगर अंत में आपको कहीं पर अगर आपको यफ मिल जाएगा और उसका बहुचल बनाने कहेगा दोस्तों तो I, V, E, S लिख देते हैं और ये important है यार रखिएगा ये rule आपका important है दोस्तों इस rule को हम लोग noun में भी पढ़ेंगे इस rule को हम लोग noun में भी पढ़ेंगे जैसे एक word बताता हूँ 2018 में पूछा था दोस्तों लोव 2018 में पूछा था यल-a orf और कह रहा था लोफ का लवत लोफ का मतलब होता आप डों रोटी और झांत चंब बनाएंगे दोस्तों त यह हो जाएगा है ये यह यशलो working है दोस्तों यह वर्ड 2018 में पूछ और दोस्तों तो मैं मैंने कहा दोस्तों कि आप हमारे साथ बने रहे और निश्चित ही आपको अच्छी अच्छी चीजें यहां पर मिलेंगी आगे चलते हैं दोस्तों कुश्यन नंबर 12 पे 12 और 13 आपकी स्क्रीन पर लगा होगा कुश्यन नंबर 12 और 13 आपकी स्क्रीन पर लगा होगा देखते हैं 12 यहां और विंचर का मतलब होता है दोस्तों बहादूर जोसीला विंचर का मतलब होता है दोस्तों बहादूर या जोसिला तो चलिए दोस्तों हमको बताना क्या है adjective of विंचर विंचर का adjective बताना है दोस्तों तो मैंने कहा था दोस्तों कि adjective का जो suffix होता है adjective का जो suffix होता है दोस्तों a-b-l-e होता है o-u-s होता है इसी तरह मैंने काफी बताए थे दोस्तों आप संडे वाली क्लास जरूर देख लीजेगा तो इसमें एक वर्ड देखे लिखा है विंचर सम लिखा है दोस्तों देख रहे होंगे आप एक वर्ड लिखा है दोस्तों विंचर सम लिखा है और विंचर सम का मतलब भी होता है दो एडवेंचर का मतलब होता है खत्रे में पढ़ना या खत्रा जोखिम मुल लेना तो एडवेंचर उसे कहते हैं और मुवी भी आप लोग देखे होंगे दोस्तों एडवेंचर मुवी ही आई है तो एडवेंचर का मतलब ही होता है दोस्तों खत्रा मुल लेना या खत्रे में प को बता दो दोस्तों कि first की जो positive degree होती है वो होती है दोस्तों फोर फोर आपकी positive degree है किसकी दोस्तों first की तो first की positive degree 4 हो जाएगी दोस्तों यहीं है spelling देख लीजिए तो अर्थात option number 3 आपका सही हो जाएगा दोस्तों option अर्थात का जाएगा ठीक आगे चलते हैं दोस्तों यहां सबस्क्राइब सब्सक्राइब सब्सक्राइब प essent nume मख 11 सब्सक्राइब penalty डिखते हैं क्या है कुश्यन नमबर 14 पे चलते हैं दोस्तों और कुश्यन नमबर 15 पे चलते हैं कुश्यन नमबर 14 लिखा है दोस्तों study of languages जी हां दोस्तों study of languages और study of languages का मतलब होता है दोस्तों भासा का अध्यन मैंने आपको बताया था दोस्तों logi word मैंने आपको logie word بتایا تھا दोस्तों जो बच्ची काफी दिन से युड़े होंगे उनको पता होगा दोस्तों हमने आपको logie word बताया था और बताया था कि अगर word के अंत में logie मिल जाये तो logie का मतलब होताय दोस्तों अधियन немного logie का मतलब होताय दोस्तों कीटों का अध्यान जी है दोस्तों एटिमोलाजी मतलब होता है दोस्तों कीटों का अध्यान वहीं दूसरा लिखा है दोस्तों दूसरा लिखा है दोस्तों प्रिस्टोलोजी दूसरा लिखा है दोस्तों नहीं पंचुएशन लिखा है दोस्तों पंचुएशन लिखा है दोस् दोस्तों फिलोलोजी और लिख लीजिए आप लोग दोस्तों फिलोलोजी और फिलोलोजी का जो मतलब होता है दोस्तों भासा का अध्यन फिलोलोजी का मतलब होता है दोस्तों भासा का अध्यन फिलोलोजी लिख लीजिए दोस्तों फिलोलोजी का मतलब होता है दोस्तों भास का जो सही जवाब हो जाएगा वह ता आपसर नबर चार कुश्चंच नबर 14 का आपसर 4 दोस्तोव सही हो जाएगा और वहीं आगे देखते हैं आगे लिखा हुआ है देस्ट हंगाा है दूस्तों तो प्ले दके लेशा को तू प्ले दा लिप सर्विस और तू प्ले दा लिप सर्विस का मतलब होता है दोस्तों तू प्ले दा लिप सर्विस का मतलब होता है दोस्तों जली दोस्तों देखते हैं तो पंदधना लिखा दोस्तों टू प्ले दलेख सर्विश और टू प्लेश लिप सर्विस का मतलब होता है दोस्तों तूसो ओनली आउत्वाइड रिस्पेक्ट भी र法थ, दोस्तों लिख है? टू प्ले इत्व मतला कहलना, डालीब live service or lip कCloud ओर तो हो के सामने खेलना मतलब डोस्तों किसी के सामने उसकी बढ़ाई करना और पीच पीचे उसकी बुराई करना वही चीज होता है दोस्तों ब्ले द लिप service और इसका जो अर्थ होता है दुस्टों to see only outward respect जी सो to so only outward respect मतलब मतलब क्या हुआ दोस्तों मुझ में राम बगल में छूरी अर्थात जुबान पे कुछ और है दोस्तों लेकिन दिल में कुछ और है तो वही चीज है कि दिल से कोई दगाबाज निकल जाए दिल से कोई दगाबाज निकल जाए और हम उस पर यकीन करते रह जाएं तो वही होता है हमारा क्या दोस्तों वही होता है हमारा to play the lip service हम तो उनके लिए परिसान हैं हम तो उनके लिए परिसान हैं हम तो उनकी यादों में बेशुमार हैं लेकिन बाद में पता चला कि वो तो किसी और की यादो के खुमार हैं तो दोस्तों अगर आपके मन में कुछ आर हो और आप बोल कुछ आर्य हो दोस्तों तो वहीं चीज होता है आपका टूपले दा लिप सर्विस अर्थ है इसका जो सई सही जवाब हो जाएगा option number 2 दोजाएगा पंद्रह में का जो सही जवाब हो जाएगा दोस्तों वो option number 2 हो जाएगा आगे चलते हैं दोस्तों और आगे दोस्तों question number 16 से ले करके question number 20 तक आपका filling the blanks है मैंने का दोस्तों कि इंगलीप में आपको चार कुश्टिन पाइसट से चार कुश्यन आपको फीलिंग requires ब्लैंगे से मिलते हैं फिल्फ न ब्लैंस की बात करें दोस्तों लिखा है टीथ टीथ का मतलब होता है दोस्तों दात तीथ का मतलब होता है गला अग्ट reel एंग क्लंग और क्लंग का मतलब होता है दोस्तों बजना दूसरा लिखा है दोस्तों दूसरा लिखा है square, yes, q u al और square का मतलब होता है दोस्तों किलकारी मारना वहीं अगला दिखा है दोस्तों, chatter और chatter का मतलब होता है दोस्तों, cut cut na और वहीं चौथा दिखा है दोस्तों, आखरी वर्ड लिखा है क्लैटर का दोस्तों आप लोग बताई दोस्तों आप लोग बताई कि क्या दात बजता है क्या दात किलकारी मारता है या फिर दाथ कटटाता है और यह फिर दाथ कटटाता है तो थन्दी के समय में दाथ कैसे करता है 孩S कटटाना अरथाथ आप देख रहे हूंगी दोस्तों वह सगी स्क्रीन पर लगा है शोलवे का जो सही ज़्वाब हो जाए के दोस्तों वो हो जाएगा आप्सनी सलमे कशल जवाब जाए गाप का नमबर तीन और वहीं लिखा है यंग मुण्स ऑफ यसे मतलब होटा है उन को जाए गोरह का बच्चा इंग मतलब मतलब हो होता है दोस्तों घोड़ी का बच्चा और यहीं चीज़ पूछा था कि यंग वन आफ एस अर्थात घोड़े का जवान लड़का क्या कहलाए का दूस्तों तो घोड़े का जवान लड़का क्या कहलाएगा फूल कहलाएगा वही आगे चलते हैं दोस्तों कुश्यन नमबर लिखा है ए डाट डाट आफ पीजन इस अन दा वाल जी हां देखिये पीजन आपका पक्षी है दोस्तों पीजन आपका पक्षी है और वहीं चीज़ लिखा है क्या कह रहा है देखियेगा रुकिये दोस्तों तो देखिये पीजन अब चुक्कि देखिये पक्षियों का जो जुन होता है दोस्तों पक्षियों का जो जुन होता है दोस्तों उसे कहते हैं उसे कहते हैं ब्रेश जिहां दोस्तों पक्षियों के जुन को दोस्तों ब्रेश कहते हैं और ब्रेस का मतलब हो जाएगा दोस्तों इयां पर की एट ब्रेस आपि जनस इस आंदावाल मतलग के जो झुंड है वो धी वालपर है दोस्तो अर्थात अठार में कर जो सही जवाब हो जाएगा दोस्तो अठार में का सही जवाब हो जाएगा वो दूसरा हो जाएगा आपसा नमबर दो वह उन्नीसवा देखते हैं दो इतना और यंगर यंगर तो एल्डर मतलब होता है बड़ा इतना बड़ा है जितना और आगे लिखा है दोस्तों सुलोमन वैक्ष मूल बटर तो दोस्तों वैक्ष हो जाएगा यह इतना बड़ा है यह इतना बड़ा है दोस्तों इल्ड का मतलब होता है आई जिसको बोलते हैं आई भी कह सकते हैं अरजन कह सकते हैं तो मोल इसका हो जाएगा दोस्तों वैक्ष हो जाएगा अर्थात 19 नमबर का दोस्तो 19 नंबर को हो जाएगा आपसर नंबर चार वहीं 20 नंबर पर देखते हैं दोस्तों ही इज डाट डाट टैगोर आफ हिंदी पोईट्री दोस्तों जब किसी की तुलना किसी व्यक्ट इसे की जाती है तो उसके पहले दा कप्रियों करते हैं और आर्टिकल में हम टैगोर आफ हिंदी पोईट्री वा हिंदी पोईट्री के टैगोर हैं तो यह थे आज के 20 कुश्चन दोस्तों हम लोग प्रैक्टिस सेथ नंबर चार सॉल्व कर लिए और हम लोगों को पैसेज पढ़ना है दोस्तों और पैसेज मैंने कहा कि आपको मैं पैसेज किये कि देखेंगे तो एक बार आप लोग जय हिंद लिखें दोस्तों एक बार जय हिंद लिखें दोस्तों सर्फ रोसी की तमन्ना अब हमारे दिल में है देखना है जोर कितना बाजवे का दिल में है अगर अभी तक नहीं पढ़ाई किये हैं दोस्तों तो लग जाए आग से हमारे सा जय हिंद दोस्तों जय हिंद दोस्तों तो ये था आज का सिशन दोस्तों मिलेंगे अगले वीडियो में तो जो बच्चे बाद में जुड़े होंगे वो पूरा देख लेंगे वीडियो बहुत दमदार क्लास है दोस्तों बहुत दमदार क्लास है बसके वल देखते रहिए ला झाल झाल